HELLO FRIENDS, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study station with hm में। तो फ्रेंड्स, आज हम RBSE class 10 Sanskrit chapter number 11 एकादश पाठ को स्टार्ट करेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। देखिए अपने टाइटल क्या है पाठ का, स्वदेशं कथं रक्षेयम्, यानी स्वदेश की किस प्रकार से रक्षा की गई, ठीक है ना। तो सबसे पहले पाठ परिचय से स्टार्ट करेंगे। इयम एकांकी डॉक्टर नारायण शास्त्री कांकरेण विरचिता अस्ति, यानी यह एकांकी डॉक्टर नारायण शास्त्री कांकर द्वारा रचित है। अस्य महोदयस्य जन्म जयपुर नगरे अभवत्। इन महोदय का जन्म जयपुर नगर में हुआ। अनेन संस्कृत भाषायाम अनेकाः एकांक्यः लिखिता, यानी कि इनके द्वारा संस्कृत भाषा में अनेक एकांकी लिखे गए हैं। तासां संकलनम एकांकी संस्कृत नवरत्न सुषमा नाम के अनेनैव विरचिते ग्रंथे अस्ति। उनका संकलन एकांकी संस्कृत नवरत्न सुषमा नामक इनके द्वारा ही लिखे गए ग्रंथ में है। अकबरेण सह युद्धं कुर्वन् धनाभावे सैन्यशक्त्याभावे खिन्नः महाराणा प्रतापः स्वदेशं परित्यक्तुं समुद्यतः भवति। अकबर के साथ युद्ध करते हुए धन के अभाव में, सैन्य शक्ति के अभाव में खिन्न यानी दुखी महाराणा प्रताप स्वदेशम त्यागने के लिए तैयार होते हैं, यानी खुद का देश त्यागने के लिए तैयार होते हैं। तस्मिन् अवसरे मेवाड़ मंत्री भामाशाह आगत्य स्वीकीयं विपुलां धनराशिं देशस्य स्वतंत्रताय प्रतापाय समर्पयति। यानी उस अवसर पर, तस्मिन् अवसरे है ना, उस अवसर पर मेवाड़ के मंत्री भामाशाह आकर अपनी विपुल धनराशि देश की स्वतंत्रता के लिए प्रताप को समर्पित कर देते हैं, यानी दे देते हैं। एतस्मिन् एकांक रूपके महाराणा प्रतापस्य कर्तव्य बुद्धिः स्वराष्ट्रस्य स्वतंत्रतायै दृढ़शक्ति स्वाभिमानं भामाशाहस्य उदारता देशरक्षायै स्वसंपत्ति समर्पणं चेत्यवमादाय विशिष्टाः गुणाः वर्णिताः सन्ति। इस प्रकार इस एकांकी रूपक में महाराणा प्रताप की कर्तव्य बुद्धि, अपने राष्ट्र की स्वतंत्रता के लिए दृढ़ इच्छा शक्ति, स्वाभिमान, भामाशाह की उदारता और देश रक्षा के लिए अपनी संपत्ति का समर्पण आदि इस प्रकार के गुण वर्णित हैं किसमें, अपनी एकांकी में। ठीक है, ये था पाठ परिचय, ये अब हम पढ़ने वाले हैं। ठीक, अपने पाठ का नाम क्या है, स्वदेशं कथं रक्षेयम्।
मेवाड़ाधिपति महाराणा प्रतापः अरण्य सहचरेण सह एकस्यां शिलायाम् उपविष्टः वर्तते। मेवाड़ के राजा महाराणा प्रताप जंगल में अपने साथियों के साथ एक शिला पर बैठे हुए हैं, ठीक है ना। सहचारणेन स्व सह स्व यानी अपने, सहचरणेन यानी साथियों के साथ, ठीक है। असौ प्राणैः अपि स्वदेशं रक्षितुम् इच्छति। वह प्राणों की बाजी लगाकर भी अपने देश की रक्षा करना चाहते हैं। कौन? महाराणा प्रताप। साधना भवत किमपि कर्तुम असमर्थः स मनसि किश्चित् विचार्य सन्ति विचार्यस्ति, यानी कि साधनों के अभाव में कुछ भी करने में असमर्थ वह मन में कुछ विचार कर रहे हैं। कौन? महाराणा प्रताप है। प्रताप अरे धिक माम, यानी कि प्रताप कहते हैं अरे मुझे धिक्कार है। यदि अहं मातृभूमिं रक्षितुं न शक्नोमि किम अत्र वासेन मे प्रयोजनं दीर्घं निःश्वसति ततः प्रविशति कश्चन राजपुत्र सर्वदारः। लेकिन क्या बोलते हैं, अरे मुझे धिक्कार है, यदि मैं मातृभूमि की रक्षा नहीं कर सकता हूँ तो यहाँ रहने से क्या प्रयोजन, यहाँ रहने से क्या प्रयोजन। लंबी सांस लेते हैं। कौन? प्रताप। फिर उसके बाद लिखा है ततः प्रविशति कश्चन राजपुत्र सर्वदार, यानी तब कोई राजपूत सरदार प्रवेश करता है। तो सर्वदार है क्या अर्थ क्या होता है? सरदार, ठीक है ना। तो सर्वदार है क्या बोलता है, रजोचितम प्रणम्य विजेताम विजेताम महाराज, यानी सरदार कहता है राजा के अनुरूप प्रणाम करके महाराज की जय हो, महाराज की जय हो। तो प्रताप है कहते हैं दीर्घ निश्वासस्य मुखम उन्नमय च हाधिक, यानी कि प्रताप कहते हैं लंबी सांस लेकर और मुख को ऊपर उठाकर अरे धिक्कार है। विजय ध्वनि कृत्वा तुम अपि किम एवं माँ लज्जे से भ्रातः, विजय ध्वनि यानी जय जयकार करके तुम भी क्या इस प्रकार मुझे लज्जित कर रहे हो भाई। भ्राता का अर्थ क्या होता है? भाई। तो सर्वदार है कहते हैं प्राणाधार किम इदम भवान वदति, यानी कि वो सरदार कहता है प्राणों के आधार आप ये क्या कह रहे हैं। तो आगे बोलते हैं सर्वदार है स्वधर्माय भवता सर्वम किम अपि कृतम, यानी कि अपने धर्म के लिए आपने सब कुछ तो किया, अपने धर्म के लिए आपने सब कुछ तो किया। स्वाधीनताये सर्व किम अपि सोढ़म, यानी स्वतंत्रता के लिए सब कुछ भी सहन किया। भवतः सदा विजय एव भविष्यति, आपकी सदा विजय ही होगी। तो प्रताप कहते हैं प्रतापः कीदृशस्तावाद कीदृशस्तवद विजय, यानी कि तो विजय कैसी, तो विजय कैसी। स्वदेशं परित्यक्तं तो समुद्यतः अस्मि, यानी तो विजय कैसी स्वदेश को त्यागने के लिए तैयार हूँ। विजय कैसी, मैं तो देश को त्यागने के लिए तैयार हूँ, ठीक है ना। तो द्वितीय सर्वधारा कहता है उत्थाय सांजलि ही नहीं नहीं महाराज, यत्र यत्र भगवान गमिष्यति तत्र तत्र वयम अपि अनुगमिष्यति, अनुगमिष्यामः, ठीक है ना। क्या कहता है दूसरा सरदार उठकर हाथ जोड़कर कहते हैं नहीं नहीं महाराज, जहाँ जहाँ आप जाएंगे वहाँ वहाँ हम भी आपके पीछे पीछे जाएंगे, ठीक है। तो प्रताप है कहते हैं एवं न वाच्यम, यानी ऐसा मत कहो। भव-, भवन्तः अत्र स्थित्वा एव मातृभूमि सेवा कुर्वन्तु, यानी कि ऐसा मत कहो, आप यहाँ ठहर कर ही मातृभूमि की सेवा करें। तो तृतीय सर्वधार है कहते हैं नहीं भगवान, अस्माकं सेवाः भवतः सह सन्ति, सह सन्ति, ध्यान देना। तीसरा सरदार कहते हैं नहीं भगवान, हमारी सेवाएं आपके साथ हैं। हम्म, वयम तो भवता सह एव निवस्यामः, यानी हम तो आपके साथ ही रहेंगे, निवस्यामः यानी रहेंगे। तो प्रताप है कहते हैं यद रोचते भवद्व्य कुर्वन्तु, यानी कि आपको जो अच्छा लगे करो। न अहं भवन्तः विवशां करोमि। महाराणा प्रतापेन सह सर्वे अपि अनुचराः तथा उत्थाय भिल्लानाम आवासस्य मध्यतः निःसरन्ति, यानी आपको जो अच्छा लगे करो, मैं आपको विवश नहीं करता हूँ। महाराणा प्रताप के साथ सभी सेवक वहां से उठकर भीलों की बस्ती के बीच होकर निकलते हैं। तो भीलों की बस्ती में से गुजरते हुए निकलते हैं। तो वो प्रथम वहां से एक प्रथम भिल्ला कहता है, हा भगवान अधे कीदृश समय आगतः। पहला भील कहता है, हे भगवान आज कैसा समय आ गया। प्रतापः अपि स्वदेशं परित्यज्य अन्यत्र प्रस्थितः अस्ति, यानी प्रताप भी अपने देश को त्याग कर अन्यत्र प्र-, प्रस्थान कर गए हैं। तो दूसरा भिल्ल, द्वितीय भिल्ल कहता है, न जाने अस्य मेवाड़ देशस्य भाग्यं किम लिखितम अस्ति। दूसरा भील कहता है, ना जाने इस मेवाड़ देश के भाग्य में क्या लिखा है। हे दीन दयालो परमेश्वर तुम अपि यदि या निष्ठुरः कथं जातः। हे दीन दयालु परमेश्वर तुम भी आज इतने निष्ठुर कैसे हो गए हो, निष्ठुर यानी कठोर कैसे हो गए हो। तो तृतीय, तृतीय भिल्ल क्या कहता है, हा धिक वारकस्य समीपे न जीवन सामग्री न च युद्ध सामग्री एव विद्यते। हाय धिक्कार है। ति-, तीसरा भील क्या कहता है, हाय धिक्कार है, बेचारे के पास, किसके, महाराणा प्रताप के पास ना जीवन यापन की सामग्री है ना युद्ध करने की सामग्री ही है। ठीक है। मातृभूमि दुर्दशां स्वचक्षुषा कथम द्रक्ष्याम रोदिति भिल्लानां प्रलापं श्रुत्वा, यानी हाय धिक्कार है, बेचारे के पास ना जीवन यापन की सामग्री है ना युद्ध करने की सामग्री ही है। मातृभूमि की दुर्दशा अपनी आंखों से कैसे देखेंगे। रोता है कौन, भिल्ल।
जो भील हैं वो रोते हैं और भीलों के प्रलाप को सुनकर एक साथी, एक सहचर कहता है, हा धिक, एते भिल्ला सत्यम एव वदंती। यानी एक साथी बोलता है, अरे धिक्कार है, ये भील सच ही कह रहे हैं, है ना। अयम समय है देशाय धर्माय च न शोभनः, च न शोभनः। अरे धिक्कार है, ये भील सच ही कह रहे हैं, यह समय देश और धर्म के लिए अच्छा नहीं है। परम किम क्रियते, यानी लेकिन क्या किया जाए। परम किम क्रियते असि निसहाय प्रतापाय ददत प्रभो बलिम ददातु मम भवान अनेन। यानी तलवार को निकालकर प्रताप को देता हुआ, स्वामी इस तलवार में मेरी बलि चढ़ा दो, है ना। न आत्मचक्षुषा मेवाड़ भूमि है दूरदशा दृष्टुम शाक्यते। इस तलवार में से मेरी बलि चढ़ा दो, अपनी आंखों से मेवाड़ भूमि की दुर्दशा नहीं दे, देखी जा सकती है। दुर्दशा यानी बुरी स्थिति नहीं देखी जा सकती। तो द्वितीय सहचार्य कहते हैं सत्यम एवं सांप्रतम जीवनम नरकायते। यानी दूसरा साथी कहता है सचमुच ही अब जीवन नरक होता जा रहा है। तो भिल्लाहा यानी भील कहता है हा अस्माक हा अस्माकम अपि जीवनेन को लाभः। यानी सच हाय हमारे भी जीने से क्या लाभ। यदि वयम देश रक्षाय न किमपि कर्तुम समर्था तदा मरणम एवं एवं अस्माकं श्रेयस्करम। यानी कि भील कहता है हरे हाय हमारे भी जीने से क्या लाभ, यदि हम देश रक्षा के लिए कुछ भी करने में समर्थ नहीं हैं तो हमारा मरना ही बेहतर है। तो इन सबको सुनकर प्रताप है का क्या जवाब है, हा धिक भवन्तः सर्वे इदं किम कुर्वन्ति। अरे धिक्कार है आप सभी लोग ये क्या कर रहे हैं। आत्महननम महत् पापम वर्तते, आत्महत्या महान पाप है। स्थियताम स्थियताम, ठहरिए ठहरिए। कष्टानि सोढ़वा वीरगत्या मरणम कल्याणकरम कथ्यते। कष्टों को सहन करके वीर गति से मरना कल्याणकारी कहलाता है। इत्थम आत्महनम तु नपुंसकानां कर्म, यानी इस प्रकार की आत्महत्या तो आत्महत्या तो नपुंसकों का काम है। किश्चित धैर्यन विचारयन्तु, कुछ धैर्य के साथ विचार कीजिए। आगे लिखा है पृष्ठतः ध्वनि भवति स्थियताम स्थियताम प्रभो स्थियताम स्थियताम, यानी कि पीछे से ध्वनि होती है ठहरो ठहरो स्वामी ठहरिए ठहरिए। तो प्रताप है कहते परिचित ध्वनि में आकर्ण्य सोत्साम अरे सर्वदार वृक्षम आरुह दृक्षताम तू तावत कह अयम शब्दायते। यानी प्रताप बोलते हैं परिचित आवाज से सुनकर उत्साह के साथ अरे सरदार पेड़ पर चढ़कर देखो तो यह कौन आवाज़ लगा रहा है। तो सरदार है तथा निपुणम निरीश निरीक्षणा निरीक्षमाणः महाराज मेवाड़ मंत्री भामाशाह इव कश्चन आगच्छन् प्रतीयते। तो सरदार ठीक है, भली भांति देखता हुआ महाराज मेवाड़ के मंत्री भामाशाह जैसे कोई आते हुए प्रतीत होते हैं। तो प्रताप हु किम उत्तम भामाशाह, हु क्या हा, हु यानी अरे क्या कहा, भामाशाह तस्य कथम इदम ज्ञातम अभूत, यानी उसको यह कैसे मालूम हो गया। अस्तु तावत प्रतीक्षामहे तम। भामाशाह धनराशि ग्रंथि आदाय आयति, यानी कि वो क्या कहा, मतलब सरदार ने बोला था ना, मेवाड़ मंत्री आते हुए देख रहे तो बोला क्या कहा भामाशाह, उसको ये कैसे मालूम हो गया। तो खैर तब तक प्रतीक्षा करते हैं, तब तक प्रतीक्षा करते हैं जब तक वे आने जाते। तो ये ब्रैकेट में जो लिखा है इसका मतलब क्या है, भामाशाह धन राशि की पोटली लेकर आ रहे हैं। तो भामाशाह प्रणम्य अन्नदातः सेवकं सत्यजने प्रति प्रस्थीयते श्रीमता। तो भामाशाह कहते हैं प्रणाम करके अन्नदाता सेवक की, सेवक को त्याग कर श्रीमान जी द्वारा कहा प्रस्थान किया जा रहा है, यानी ऐसा बोलते हैं सेवक को त्याग कर, यानी मुझे त्याग कर श्रीमान जी द्वारा कहाँ प्रस्थान किया जा रहा है, यानी महाराणा प्रताप जी द्वारा कहाँ प्रस्थान किया जा रहा है। तो प्रताप कहते हैं दीर्घ निश्वास से न क्वापि बंधो गंतुम शक्यव्य अपितु ना, यानी प्रताप लंबी सांस लेकर कहते हैं न कहीं नहीं बंधु, जहाँ भी जा भी तो नहीं सकता, जा भी तो नहीं सकता। हम्म, पार्श्वे धनम नैव न च सेना एव अहम स्वदेशं कथम रक्ष्यम अस्मात् एव मन दोलायतम अस्ति, यानी पास में धन नहीं है और ना सेना, सेना नहीं है, मैं अपने देश की कैसे रक्षा करूं, इसलिए ही मन डगमगा रहा है, इसलिए मन डगमगा रहा है। तो भामाशाह कहते हैं महाराज यदा ईमान, महाराज यदा इमान समाचारन अश्वणम तदा हृदय में भग्नम भग्नम इव अभवत्। धन ग्रंथि निर्देशस्य इयं पुनः संपत्तिः कस्मै प्रयोजनाय। महाराज जब इन समाचारों को सुना तब मेरा हृदय टूट सा गया। धन की पोटली की और निर्देश कर फिर ये संपत्ति किस प्रयोजन के लिए। हम्म, यदि ईदृशे एव अवसरे न इयम् उपयुज्यते, यानी कि यदि ऐसे अवसर पर इसका प्रयोग नहीं किया जाता है तो ये इतनी सारी धन संपत्ति किस लिए मैं जोड़ के रख रहा हूँ? यदि इस बुरे समय में इसका प्रयोग नहीं हो रहा है तो ये मतलब है। तो प्रताप कहते हैं, भगवान सत्यम वदति। आप सच कहते हैं तो भामाशाह कहते हैं, यदि एवं गृहताम भवदीया संपत्ति ही श्रीमता एव। यानी यदि ऐसी बात है तो आपकी ये संपत्ति श्रीमान ही स्वीकार करें, यानी महाराणा प्रताप जी को दे रहे हैं भामाशाह। श्रोड़यताम पारतंत्र शुक्ला ए भी लोहमय बाहुभिः स्वतंत्र क्रियताम स्वदेशम सुरक्षताम धर्म। यानी कि यदि ऐसी बात है तो आपकी ये संपत्ति श्रीमान ही स्वीकार करें। तोड़ दो परतंत्रता की बेड़ियों को इन फौलादी भुजाओं से। स्वदेशम, स्वदेश को स्वतंत्र कर दीजिए, धर्म को सुरक्षित कीजिए, है ना? धनस्य ग्रंथिकाम चरणयोः अपर्यतः स प्रणामहम। यानी धन की पोटली को प्रणाम सहित चरणों में अर्पित कर देता है। कौन? भामाशाह। आगे लिखा है, प्रताप सा आश्चर्यम किम इदम भवान करोति? यानी आश्चर्य के साथ, प्रताप आश्चर्य के साथ आप ये क्या कह रहे हैं? भवदीय संपत्ति कथम मदिया, यह संपत्ति आपकी है, मेरी कैसे है? किम एतेन न मे अपमान, यानी क्या इससे मेरा अपमान नहीं है? न अहम दत्ताम संपत्ति पुनः पुनरा ददामी, मैं दी हुई संपत्ति को वापस नहीं लेता हूँ। प्रताप ने कहा तो भामाशाह कहते हैं सविनयम महाराज, न अहम अपमानम करोमि, यानी कि विनयपूर्वक, भामाशाह विनयपूर्वक, महाराज मैं अपमान नहीं कर रहा हूँ। हम्म, का तुच्छ सेवके शक्ति यया असौ तथा दुस्साहसम कुर्यात, यानी कि इस तुच्छ सेवक की क्या ताकत कि वह ऐसा दुस्साहस करे। गृहताम महाराज गृहताम, देश धर्मयो रक्षा विधीयताम, है ना, यानी कि ले लो महाराज ले लो, देश और धर्म की रक्षा करो। ठीक है, तो प्रताप है कहते हैं सहर्षम आदाय धने अस्ति मंत्री वरे धन्य है। प्रताप कहते हैं सहर्ष लेकर, धन को लेकर कहते हैं धन्य हो मंत्री जी, धन्य हो, तुम्हारी माँ धन्य है। त्वदीयं जननी धन्य कथ्यम तु अभिन्न हृदय यस्याम कियति संपत्ति, यानी कि कहो मित्र अभिन्न हृदय, इसमें कितनी संपत्ति है। प्रताप ने पूछा इसमें कितनी संपत्ति, तो भामाशाह ने कहा प्रसन्न मुख प्रणम्य महाराज यति एव स्वल्पतमा यद अन्य द्वादश द्वादश वर्षाणि यावत् पंचविंशति सहस्र सैनिकाः सहर्षं योद्धो युद्धं शक्नुवन्ति। यानी कि भामाशाह ने प्रसन्न मुख प्रणाम करके महाराज इतनी थोड़ी कि इससे बारह वर्ष तक पच्चीस हजार सैनिक सहर्ष युद्ध कर सकते हैं। कहाँ तक? बारह वर्ष तक पच्चीस हजार सैनिक। ओहो। तो प्रताप अहो तदा तो किम कथनीयम, अहो तब तो क्या कहना है। महत कार्य से अति अन्या, यानी बड़ा कार्य इससे संपन्न होगा। सर्वान संबोध्य अद्य अस्मात् एव क्षणात् राणा स्वदेशस्य पारतंत्रे श्रृंखला त्रोड़यितुं शत्रून् सह हरितुं धर्मं रक्षितुं च योत्स्यते योत्स्यते अवश्यं योत्स्यते। भामश अभिलक्ष्य धनो असि मित्र धन्य एहि त्वां गाणम आलिंगनतुम अभिलाषमी। यानी अहो तब तो क्या कहना, बड़ा कार्य इससे संपन्न होगा। सभी को संबोधित करते हैं। आज अभी इसी क्षण से राणा अपने देश की परतंत्रता की जंजीरों को तोड़ने के लिए, शत्रुओं का संहार करने के लिए, धर्म की रक्षा करने के लिए युद्ध करेगा, अवश्य ही युद्ध करेगा। भामाशाह को लक्षित करके धन्य हो मित्र धन्य, मैं आपका यह प्रगाढ़ रूप से आलिंगन करना चाहता हूँ। तो भामाशाह कहते हैं प्रतापम ससंकोचम उपस्त्रे अनुगृहीतः अस्मि स्वामिना अनुगृहीतः। ततः उभौ अपि प्रेम्णा परस्परम आलिंगितः द्वयो मेलनं विलोक्य सर्वे सहचरा सहर्षम। यानी भामाशाह प्रताप से संकोच के साथ पास जाकर स्वामी में धन्य यानी अनुग्रहित हुआ, अनुग्रहित हुआ। तब दोनों प्रेम से आपस में आलिंगन करते हैं, आलिंगन यानी गले मिलते हैं। दोनों का मिलना देखकर सभी साथी प्रसन्नता के साथ बोलते हैं धन्यो अस्ति राणा पुनरस्ति मंत्री धन्यम द्वयमेलन मस्ति धन्यम धन्य वयं स्मः समयश्च धन्य है धन्यः पुनर्दशमत नमस्ते पुण्यम। स्वदेशः विजयतां महाराणा विजयतां भामाशाह विजयतां। पटाक्षेपः, पटाक्षेप यानी पर्दा गिर जाता है, यानी तब दोनों साथ मिलते हैं। महाराणा प्रताप सिंह धन्य हैं, मंत्री भामाशाह भी धन्य हैं, दोनों का मिलन भी धन्य है, हम सब धन्य हैं, यह समय धन्य है, प्रिय पावन दर्शन भी धन्य है। स्वदेश की जय हो, महाराणा की जय हो, भामाशाह की जय हो। पर्दा गिरता है। ठीक है, ये तो हुआ अपना पूरा चैप्टर। ठीक है, अगले वीडियो में हम अगले चैप्टर को डिस्कस करेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़।